अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहरुख और ये है Xiaomi Redmi Note 8 Pro, जिसका आज हम लोग करने वाले हैं Unboxing और जानेंगे कि आखिर ये डिवाइस कैसा है। तो छोटा सा Hands On भी हम लोग करेंगे। तो Unboxing करने के लिए दोस्तों हमारा ये क्लासिक सा पेन का इस्तेमाल करेंगे और इसे कुछ यहाँ से ऐसे फाड़ के, ओके ओके, ये देखिए दोस्तों हमने कुछ इस तरह से इसे फाड़ दिया है और यहाँ से कुछ इस तरह से हम फाड़ करके इसे बाहर निकालेंगे। ओके, यहाँ पे ओके रैपर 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 या बिल, ये कैसे बिल रखते हैं यार, इन्हें हटाओ साइड में। ओके, ये रहा दोस्तों Xiaomi Redmi Note 8 Pro और अंदर और कुछ भी नहीं है, कोई गिफ्ट रैपर्स वगैरह नहीं है। गाइज चलिए करते हैं इसका Unboxing. और यहाँ पे लिखा हुआ है India's number 1 brand, 6 GB RAM, 128 GB ROM, यानी कि 128 GB वाला स्टोरेज है ये, और 64 मेगापिक्सल का AI quad camera इसमें आपको मिल जाता है। इधर Alexa built in लिखा हुआ है, इधर लिखा हुआ है Alexa built in, इधर भी वही चीज़ लिखा हुआ है। सामने की तरफ में कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं जैसे कि मोबाइल फोन एडेप्टर है और कुछ कुछ MRP, और इधर एक स्टिकर्स है और पीछे की तरफ जो है कुछ इसके लिखे हुए हैं स्पेसिफिकेशंस। चलिए इसकी भी Unboxing हम लोग कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या है। तो ये जो है हम लोग यहाँ से कट करेंगे, ये हम लोग यहाँ से कट करेंगे और उसके बाद हम लोग जो है इसे ओपन करते हैं। वाह guys, just look at this. सबसे पहले आपको ये छोटा सा बॉक्स मिलता है जिसे अभी हम लोग फिलहाल साइड में करते हैं और यहाँ पे हमें मिलता है ये स्मार्टफोन। तो कौन सा कलर है? तो गाइज ये है ग्रीन कलर। वो ग्रीन कलर, जी हाँ, बिल्कुल ही यूनिक कलर। तो इसे भी अभी फिलहाल हम लोग जो है साइड में रखते हैं और देखते हैं कि इस बॉक्स के अंदर हमें क्या मिल जाता है। तो इस बॉक्स के अंदर हमें सबसे पहले यहाँ पे ऊपर की साइड में मिल जाएगा सिम ट्रे इजेक्टर टूल, जो कि काफ़ी सही है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, काफ़ी पतला है, तो पहले से काफ़ी ज़्यादा जो है जैसा पहले था वैसा ही है। और उसके बाद हमें यहाँ पे क्या मिलता है, और तो एक जो है ये एक्सेसरी मिलता है, यानी कि ये कवर मिलता है। ये कवर हालांकि ब्लैक कलर का होता तो ज़्यादा अच्छा होता क्योंकि ये जो है पीला हो जाता है, बट कोई बात नहीं दोस्तों, हमें एक ट्रांसपेरेंट अच्छी क्वालिटी का जो है कवर मिल जाता है। उसके बाद कुछ लीफलेट्स वगैरह मिल जाते हैं। ये रहा Redmi Note 8 Pro का यूजर गाइड और ये है हैंडसेट का वारंटी वगैरह कुछ इन्फॉर्मेशन। चलिए इसे भी फिलहाल के लिए अभी करते हैं साइड में और देखते हैं कि अंदर हमें क्या कुछ मिल जाता है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले एक USB Type-C cable मिल जाता है, जो कि अच्छी क्वालिटी का USB Type-C cable है, जो आप देख सकते हैं यहाँ पे। और उसके बाद आपको जो है यहाँ पे एक चार्जिंग एडेप्टर भी मिल जाता है। चार्जिंग एडेप्टर निकल जा ब्रो, ये रहा दोस्तों। तो ये जो चार्जिंग एडेप्टर है अगर मैं देखूँ तो ये सपोर्ट करता है 18 वाट को। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हो गया है कि 5 वोल्ट 3 एम्पियर सपोर्टेड है और 9 वोल्ट 2 एम्पियर भी सपोर्टेड है। तो ये कुछ इस तरह का है, जो कि ये चार्जर वही है जो कि हमें Mi पे मिलता है 450 रुपये में। तो सेम बातें हैं, ये काफ़ी सही चीज़ है। चलिए इन सब चीज़ों को आप देख लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती है बॉक्स पैक में, काफ़ी सही चीज़ें हैं।
आप चलिए इन सारी चीज़ों को साइड में करते हैं और डायरेक्टली हम लोग ध्यान देते हैं कि आखिर हमें फ़ोन जो मिलता है वो कैसा है। तो ये यहाँ पे हो गया दोस्तों, और ये रहा हमारा फ़ोन। इस फ़ोन पे हम लोग ध्यान देते हैं तो यहाँ पे Redmi का स्टिकर चिपका हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग इसे जो है सबसे पहले पावर ऑन कर लेते हैं। चलो यार पावर ऑन कर लेते हैं, और ये होने लगा पावर ऑन। पीछे Redmi का लोगो आ गया। बैक साइड में आपको यहाँ पे ये मिल जाता है, ये मिल जाता है स्टिकर्स वगैरह। तो चलिए इसे भी हम लोग बाहर की ओर निकाल लेते हैं ताकि आपको बाद में ज़्यादा मुश्किल ना हो। तो इसे हम लोग कुछ इस तरह से इधर चिपका देंगे और इसे भी निकाल करके कुछ इस तरह से इधर चिपका देंगे, राइट। और ये है फ्रंट का ग्लास जिसे हम लोग निकाल करके बाहर यहाँ पे चिपका देंगे, राइट। अब गाइस यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसके कुछ डिज़ाइन के बारे में। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे डॉट ड्रॉप नॉच मिल जाता है जो कि हल्का सा बड़ा है। अगर आपने पिछले फोन्स को देखा होगा तो उससे थोड़ा सा जो है बड़ा यहाँ पे डॉट नॉच डिस्प्ले है, लेकिन 6.5 इंचेस की डिस्प्ले है जो कि काफ़ी लाजवाब बात है। नीचे में जो छोटा सा चीन है, इधर छोटे छोटे बिजल्स आपको देखने को मिल जाते हैं, तो बहुत ही कम नहीं हुए बिजल्स। राइट साइड में आपको बटन मिल जाते हैं, power button and volume rockers. Top की साइड में आपको यहाँ पे एक मिलता है सेकेंडरी माइक्रोफोन नॉइज कैंसिलेशन के लिए, और यहाँ पे एक IR blaster मिलता है। उसके बाद दोस्तों लेफ्ट की साइड में आपको दो ट्रे मिल जाते हैं, एक में सिम लगेगा दोनों सिम, और एक में दोस्तों माइक्रो SD card लगेगा। और नीचे की साइड में आपको मिल जाता है यहाँ पे USB type C और 3.5 mm ऑडियो जैक, माइक्रोफोन और साथ ही साथ स्पीकर भी मिल जाता है। पीछे के साइड में आपको चार कैमराज मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको जो है चार camera 64 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel plus 2 megapixel macro lens. तो यहाँ पे वाइड एंगल लेंस भी मिलता है और यहाँ पे 64 मेगापिक्सल का आपको जो है मेन कैमरा मिलता है और साथ ही साथ मैक्रो लेंस भी मिलता है। यहाँ पे एक फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है जो कि कैपेसिटिव फिंगरप्रिंट सेंसर है। यहाँ पे Redmi के लोगोज हैं, ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का है। तो देखने में ये काफी ज्यादा खूबसूरत है दोस्तों। ये पीछे का जो साइड है पूरा का पूरा ग्लास बना हुआ है और ग्रीन कलर सच में यार बहुत ही लाजवाब लग रहा है देखने में, बहुत ही जबरदस्त लग रहा है देखने में। चलिए जल्दी से इसे हम लोग कर लेते हैं सेटअप, जो कि Miui 10 के साथ आता है। हालांकि इसका जो Miui 11 का अपडेट है वो आपको लगभग दिसंबर में मिलेगा, यानी कि 26 दिसंबर जो है डेट दिया गया है। तो अभी मैं कुछ भी वाईफाई वगैरह कनेक्ट नहीं करूंगा, कुछ भी सिम वगैरह नहीं लगाऊंगा, इसे डायरेक्टली जो है मैं ऑन करके दिखाता हूँ कि ये अभी कौन से सॉफ्टवेयर वर्जन पर चल रहा है और अभी फिंगरप्रिंट वगैरह कुछ भी सेटअप नहीं करूंगा। तो यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट लुक में ही आपको ये डिवाइस देखने में काफी ज्यादा खूबसूरत लगेगा। हालांकि ये कोई दोस्तों AMOLED नहीं है, ये पूरा का पूरा IPS LCD display दिया गया है। AMOLED होता तो इस डिवाइस का जो बात है वो कुछ और ही लगता, कुछ जबरदस्त ही लगता। तो यही एक कमी मुझे लगी इस डिवाइस में कि इसमें आपको जो AMOLED नहीं है, जो कि मैंने अपने ओपिनियन में भी बताया था। लेकिन ओवरऑल दोस्तों ये जो डिवाइस है बहुत ही पावरफुल, बहुत ही यूनिक है और बिल्ड क्वालिटी भाई सच में लाजवाब है। बिल्ड क्वालिटी के बारे में मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि यहाँ पे हाथों में फील करने में बहुत ही अच्छा लगता है, because पूरा का पूरा ग्लास बॉडी होने के कारण दोस्तों ये जबरदस्त लगता है। हालांकि एक चीज मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जो फ्रेम दिए गए हैं वो पूरे के पूरे प्लास्टिक के फ्रेम है, यानी कि दोस्तों बैक में आपको ग्लास मिल जाता है यहाँ से यहाँ तक कॉर्नर टू कॉर्नर, लेकिन यहाँ पे जो फ्रेम दिया गया दोस्तों वो प्लास्टिक का दिया गया। तो अगर वो फ्रेम मेटालिक हो जाता है या दोस्तों कुछ और हो जाते हैं जो कि प्लास्टिक को छोड़ करके, तो ज्यादा सही लगता। बट ओवरऑल दोस्तों इसका कलर मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया। एक और चीज मैंने नोटिस किया कि इसका जो कैमरा बम्प है वो काफी ज्यादा बाहर की ओर निकला हुआ है, तो शायद आप यहाँ पे नहीं देख पाएंगे, लेकिन यहाँ पे कैमरा काफी ज्यादा बाहर की ओर निकला हुआ जो कैमरा बम्प है। तो जो अगर आप इस डिवाइस को ऐसे रखेंगे तो हमेशा जो है ये ऐसे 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 हिलते रहेगा अगर आप ऐसे करते हैं। तो ये चीज़ है जो कि थोड़ी सी कमी है, कैमरा बम्प ज़्यादा निकला हुआ है। और इसका कवर लगा करके भी हम लोग देख लेते हैं कि कैमरा बम्प ढकता है कि नहीं। तो ये है हमारा कवर और इस कवर को लगाते हैं तो ओके, ये कवर तो काफ़ी अच्छे से फिट हो रहा है। अभी ये पता चल गया दोस्तों, जी हाँ, बहुत ही अच्छे से फिट हो रहा है, लेकिन कैमरा बम्प इस कवर में भी नहीं ढक रहा है। तो अगर आप इसे फ्लैट सरफेस पे रखते हैं, हार्ड सरफेस पे, तो आपका कैमरा जो है वो स्क्रैच हो सकता है। इसलिए आप इसे डायरेक्टली ऐसे रखने से बचिए और कोई ऐसा कवर का इस्तेमाल कीजिए जिसमें ये कैमरा बम्प जो है छिप जाए। इसमें तो ये कैमरा बम्प बिल्कुल भी नहीं छिप रहा है। लेकिन एक चीज़ अच्छी बात है कि इसमें आपका ये जो जैक है USB Type-C, ये छिपाने का जो जगह है ये दिया गया है, तो आप इसे ऐसे लॉक करके रख सकते हैं। हालांकि स्पीकर ग्रिल्स पे ऐसा कुछ भी नहीं है, या फिर दोस्तों 3.5 mm जैक पे ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन ओवरऑल जो कवर की क्वालिटी वो भी काफी अच्छी है और इससे आपके फोन की कलर की जो खूबसूरती है वो ढक नहीं रही है, तो ये काफी अच्छी बात है। सेटअप होने में काफी ज्यादा टाइम लग रहा है, तब तक कुछ और चीजों के बारे में बता दूं तो इसका जो प्रोसेसर है दोस्तों वो आपको मिलता है मीडियाटेक का Helio G90T processor, जो कि बिल्कुल ही नया गेमिंग प्रोसेसर है और वो प्रोसेसर काफी कमाल का है। मैं सच बता दूं दोस्तों, मैंने पहले भी इस फोन को टेस्ट किया है और काफी जबरदस्त है। तो ये सारी बातें हम लोग करेंगे रिव्यू में। लेकिन ये जो वेरिएंट है दोस्तों 6 GB RAM और 128 GB ROM वाला वेरिएंट है, यानी कि इसमें आपको 128 GB का स्टोरेज मिल जाता है, जो कि 16,000 में आपको मिलता है। 15,000 में 6 GB RAM और 64 GB मिलता है, लेकिन मैं कहूंगा कि ज्यादा सेंस बनता है कि 1000 लगा करके UFS 2.1 वाला 128 GB ले लीजिए और इसमें माइक्रो SD लगता है तो आप 256 GB micro SD card लगा लीजिए, फिर तो ये जो फोन है बिल्कुल ही बेस्ट बन जाएगा। तो ये बात है। उसके बाद दोस्तों आपको इसमें 4500 mAh की बैटरी मिलती है। तो जो टिपिकल Redmi के फोन्स होते हैं, नोट सीरीज के फोन होते हैं, उसमें 4000 mAh की होती थी, लेकिन इसमें 500 mAh बढ़ाया गया है, तो ये काफी लाजवाब बात है। उसके अलावा कुछ और स्पेसिफिकेशंस बता दूं तो यहाँ पे पीछे में लिखा हुआ है कि फ्रंट कैमरा जो है 20 मेगापिक्सल का है और फ्रंट कैमरा 20 मेगापिक्सल का, उसकी भी हम लोग टेस्टिंग करेंगे। और ये पूरा का पूरा गोरिल्ला ग्लास 5 से जो है ये पूरा का पूरा दोस्तों प्रोटेक्टेड है, तो ये काफी अच्छी बात है। बाकी इसके अलावा ज्यादा कुछ नहीं है, ड्यूल वोल्टी है, 2+1 कार्ड है। तो Redmi Note series का ये अब तक का सबसे पावरफुल फोन है दोस्तों, सबसे जबरदस्त फोन है। कब होगा यार ये सेटअप, मैं तब से इंतजार कर रहा हूं कि ये सेटअप हो जाए, लेकिन फाइनली लगता है कि अब ये सेटअप हो गया। और सेटअप होते ही दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इसके वॉलपेपर दिए गए हैं वो भी काफी ज्यादा बेहतरीन लाजवाब दिए गए हैं। तो कुछ इस तरह के जो है वॉलपेपर आपको सेटअप साथ में मिलता है ग्रीन वाले वेरिएंट में, यानी कि अलग अलग कलर वेरिएंट में आपको हो सकता है कि अलग अलग वॉलपेपर मिले और ये कुछ इस तरह से काम करता है। चलिए चलते हैं इसके सेटिंग्स में दोस्तों और देखते हैं क्या क्या चीजें हैं। तो my device में गया तो ये अभी Miui version 10.4.2 पे काम कर रहा है। शायद मेरा फोकस थोड़ा सा खराब है बट ओके, 10.4.2 पे काम कर रहा है। और यहाँ पे ऑल स्पेक्स में जाऊं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एंड्रॉइड वर्जन पाई है, सिक्योरिटी पैच लेवल 1 सितंबर का है और इसमें रैम और आप स्टोरेज वगैरह जो है देख सकते हैं कि इतना है ये सारी चीजें। चलिए दोस्तों ये तो बात हो गई इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस वगैरह के अपडेट वगैरह भी हम लोग चेक कर लेंगे। डिजिटल वेलबींग भी आपको इसमें प्री इंस्टॉल मिलता है, ये काफी अच्छी बात है।
लेकिन हम लोग चेक करते हैं इसका कैमरा। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें अलेक्सा बिल्ट इन है, तो यहाँ पे टैप करके आप अलेक्सा को सेटअप कर सकते हैं और गूगल असिस्टेंट की तरह काम करेगा। हालांकि अलेक्सा बिल्ट इन की जगह इन्हें लिखना चाहिए था अलेक्सा प्री इंस्टॉल्ड, तो ये बिल्ट इन की जगह लिखा रहता ना अलेक्सा प्री इंस्टॉल्ड तो वो ज्यादा अच्छा होता, क्योंकि भाई बिल्ट इन क्या है, इसके अंदर अलेक्सा बिल्ट थोड़ी किया गया है, इसके अंदर कोई डिवाइस थोड़ी अलेक्सा का, बस सिर्फ और सिर्फ एक सॉफ्टवेयर डाल दिया गया है अमेजन का अलेक्सा और लिख दिया है बिल्ट इन। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, कैमरा खोलते हैं दोस्तों। ये रहा दोस्तों इसका कैमरा का इंटरफेस जो कि इसका मेन है, परमिशन को अलाउ करते हैं। और कैमरा में दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले इधर देख सकते हैं इंटरफेस 0.6x, यानी कि यह है वाइड एंगल लेंस। उसके बाद यह है दोस्तों नॉर्मल कैमरा 1x और उसके बाद यह है दोस्तों 2x zoom. लेकिन हालांकि टेलीफोटो लेंस नहीं है, तो ये जो 2x zoom है दोस्तों ये पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर बेस्ड जूम है। ये है दोस्तों इस तरह की चीज। उसके बाद 64 मेगापिक्सल आपको यहाँ पे मोड मिल जाता है और देखते हैं खींचने में टाइम लगता है कि नहीं। दोस्तों बहुत ही फटाक से खींच लिया, किसी भी तरह का हमें लैग देखने को नहीं मिलता है इस 64 मेगापिक्सल में, तो ये काफी जबरदस्त बात है दोस्तों। जी हाँ, हमें Redmi Note 7 Pro में काफी सारा लैग मिलता था 48 में, लेकिन इसमें UFS 2.1 होने के कारण किसी भी तरह का लैग नहीं है 64 मेगापिक्सल में, ये काफी अच्छी बात है। उसके बाद दोस्तों मैक्रो लेंस का यहाँ पे बटन दिया गया, मैं इसे इनेबल करता हूँ और इनेबल करते ही मैं जाता हूँ बिल्कुल ही करीब, तो आप देख रहे हैं कि जो मैक्रो लेंस है वो बिल्कुल ही करीब से भी फोकस कर ले रहा है। यही नहीं, मैं अपने अपने हाथों के बालों को भी दिखाता हूँ आपको, तो ये देख रहे हैं कि ये जो फोकसिंग है गाइज, लाजवाब फोकसिंग कर रहा है, ये जबरदस्त फोकसिंग कर रहा है बिल्कुल ही नजदीक से। मेरे स्किन आप देख सकते हैं मैक्रो लेंस में, और मैक्रो लेंस को मैं 2x तक जूम भी कर सकता हूँ, ये आप देख सकते हैं। तो ये आप मेरे बाल देख सकते हैं, ऐसा लगेगा जैसे कोई रस्सी है। तो गाइज मैक्रो लेंस भी काफी जबरदस्त है, बवाल है। और उसके अलावा भी बहुत सारी चीजें दी गई हैं, जैसे कि टिकटॉक के फिल्टर्स आपको इसी में दिया गया है, इसी वाले दोस्तों कैमरा में आप शॉर्ट वीडियो में जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। हालांकि अभी मुझे टाइम डेट सेटअप करने के लिए बोल रहा है इसलिए नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे सिस्टम टाइम मुझे करेक्ट करना पड़ेगा, एडजस्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ये सब आएगा। तो कैमरा दोस्तों फर्स्ट इंप्रेशन में तो काफी सही है। चलिए मैं फ्रंट कैमरा खोलता हूँ, तो ये रहा दोस्तों फ्रंट कैमरा, 20 मेगापिक्सल का है। हालांकि मुझे क्या लगता है कि ये 5 मेगापिक्सल का ही है, पर पिक्सल बिनिंग करके इसे जो है 20 मेगापिक्सल बनाया गया है, तो मुझे भी वैसा ही कुछ लग रहा है, because Poco phone की तरह इसका रिजल्ट आ रहा है, बट काफी शार्प है क्वालिटी, काफी अच्छी है क्वालिटी। तो ये सब कुछ हम लोग जो है रिव्यू में देख लेंगे। तो फर्स्ट इंप्रेशन मेरा फोन का काफी जबरदस्त रहा, काफी बवाल रहा, और इसके बारे में दोस्तों मैं ज्यादा कुछ कहना नहीं चाहूंगा। मैंने पहले भी इसे टेस्ट किया और मैं ऑलरेडी इस फोन से इंप्रेस्ड हूँ, और मैं कहूंगा कि Redmi Note series का ये अब तक का सबसे बेस्ट फोन है, सबसे पावरफुल फोन है और सबसे लाजवाब कैमरा वाला फोन है जो कि आप बाई कर सकते हैं। बाई के लिए दोस्तों आज की इस Unboxing में इतना ही रहने देते हैं। अगर आज की वीडियो पसंद नहीं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पर लाइक कमेंट कीजिए, आपको जो रिव्यू है वो जल्दी ही देखने को मिल जाएगा। Thank you दोस्तों, बाय बाय, जय हिंद।